नमस्कार, स्वागत है आपका Dream Talents की एक और वीडियो दिल्ली सल्तनत पर। आज हम दिल्ली सल्तनत की तीसरी डायनेस्टी यानी कि Tughlaq Dynasty के बारे में बात करेंगे। Tughlaq Dynasty के फाउंडर गियास उद्दीन तुगलक, इन्होंने 1320 से लेके 1325 तक राज किया था। ये दिल्ली के पहले सुल्तान थे जिन्हें गाजी का टाइटल दिया गया था, या फिर इन्हें स्लेयर ऑफ इनफिडेल्स भी कहा जाता है। स्लेयर ऑफ इनफिडेल्स का मतलब है जो कि काफिर, जो इनके हिसाब से काफिर हुआ करते थे, उनके, उनका कत्ल करवा दिया करते थे। अलाउद्दीन खिलजी ने जो कि नीतियां बनाई थी, प्रशासनिक नीतियां, उन्हें इन्होंने लिबरलाइज कर दिया, थोड़ा सा आ, कम कर दिया। पर इन्होंने कैनाल्स का कंस्ट्रक्शंस करवाया था हर जगह। तुगलकाबाद जो कि दिल्ली के निकट थी, उस सिटी का निर्माण भी इन्होंने करवाया था। आजकल वो नेशनल कैपिटल रीजन में ही है। 1325 में उनकी मृत्यु हो गई जब वो एक रेस्ड पेविलियन या कि यानी कि ऊँचे उठे हुए मंच पर से गिर गए थे। मोहम्मद बिन तुगलक 1325 से लेकर तेरह सौ इक्यावन तक इन्होंने राज किया था। गद्दी पे बैठने से पहले इनका नाम था जुआना खान। बहुत ही निपुण थे ये अरबिक, पर्शियन लैंग्वेजेस में, गणित और मेडिसिन में भी इन्हें महारत हासिल थी। पाँच एम्बिशियस प्रोजेक्ट थे इनके। इन्होंने देओब रीजन में एक कर बढ़ा दिया 1326 में। फिर 1327 में इन्होंने दिल्ली से देवगिरी, जो अब दौलताबाद है, वहाँ अपना कैपिटल बदल दिया। टोकन करेंसी तेरह सौ उनतीस में इंट्रोड्यूस करवाई गई। Khurasan expedition north west, north west यानी कि जो आजकल अफगानिस्तान है, वहाँ पे उन्होंने अपना राज्य बढ़ाया। हिमालय में भी राज्य बढ़ाया, कराचल एरिया में। कराचल एरिया यानी कि जो आज के जमाने के कुल्लू और कांगड़ा जिला है हिमाचल प्रदेश के। थाडा जगह है सिंध में जहाँ पे इनकी मृत्यु हो गई थी जब वे एक तुर्की के स्लेव तगी के साथ लड़ाई लड़ रहे थे। इसके अलावा इन्होंने एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट दीवाने कोही जिसे कहा जाता था वो सेटअप किया था। अदीलाबाद जो कि तेलंगाना में है, वहाँ पे उन्होंने एक किला बनाया। और जहांपनाह सिटी जो कि नेशनल कैपिटल रीजन में ही है, उनका उसका निर्माण भी इन्होंने किया। फिरोज शाह तुगलक तेरह सौ इक्यावन से लेकर तेरह सौ अट्ठासी तक इन्होंने राज किया। पहला कार्य इन्होंने इक्ता सिस्टम इंट्रोड्यूस कराया। इक्ता सिस्टम क्या होता है? ये एक ऐसी संरचना है जिसमें दो कार्य निहित ही थे। पहला तो भूराज्य सब इकट्ठा करना और दूसरा इस एकत्रित भूराज्य सबको वेतन के रूप में अपने अधिकारियों में बांटना।
एग्रीकल्चर में इन्होंने बहुत सारे रिफॉर्म्स किए थे और इरिगेशन को बहुत बढ़ावा दिया था। इसमें कैनाल्स को रिपेयर करना, जैसे कि सतलुज से घग्गर तक घग्गर तक एक कैनाल और दूसरी कैनाल थी यमुना से लेकर हिसार तक। हक शरब इन्होंने इंट्रोड्यूस कराया था, जो कि एक वाटर टैक्स होता है पानी के ऊपर कर। दो पिलर्स तोपारा और मेरठ से अशोका के उन्होंने दिल्ली मंगवाए थे। कुतुब मीनार को इन्होंने रिपेयर किया था। कुतुब मीनार एक लाइटनिंग बिजली से जब थोड़ा सा क्षतिग्रस्त हो गया था। दीवाने खैरत, जो गरीब कन्याओं का विवाह की व्यवस्था उन्होंने की थी, जिसे दीवाने खैरत कहा जाता था। दीवाने बंदा गुनवास, यानी कि जो स्लेव थे इनके नीचे काम करते थे, उन्होंने ये डिपार्टमेंट उनके लिए बनाया था। दो नए कॉइन्स इंट्रोड्यूस कराए थे, आधा यानी कि पचास पचास परसेंट जित्तल का, और भिख जो कि पच्चीस परसेंट होता है जित्तल का, ये दोनों कॉइन्स उन्होंने इंट्रोड्यूस कराए थे। टाउन्स बनाए, अभी ये सब लोग टाउन्स बना रहे हैं तो ये क्यों पीछे रहेंगे? फतेहाबाद, हिसार और जौनपुर, मोहम्मद बिन तुगलक की याद में। अब बारी है रिविजन की। पहला question, who was the founder of Tughlaq dynasty? Tughlaq dynasty के फाउंडर कौन थे? Ghiyas Uddin Tughlaq. From when to when Ghiyas Uddin Tughlaq ruled? 1320 से लेके 1325 तक। गाजी का टाइटल किसे दिया गया था या फिर स्लेयर ऑफ इनफिडल्स किसको कहा जाता है? गियासुद्दीन तुगलक। काफरी को, काफरों को मार दिया करते थे ये। तुगलकाबाद दिल्ली के निकट किसने बनवाया था? गियासुद्दीन तुगलक ने। गियासुद्दीन तुगलक किस बिल्डिंग में बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड थे? वो कैनाल्स बनाया करते थे, काफी सारे कैनाल्स उन्होंने बनाए थे। मोहम्मद बिन तुगलक का असली नाम क्या था? जुआना खान। टोकन करेंसी तेरह सौ उनतीस में किसने इंट्रोड्यूस कराई थी? मोहम्मद बिन तुगलक। सतलुज से लेकर घग्गर तक एक कैनाल थी जिसे किसने रिपेयर कराया था? फिरोज शाह तुगलक। हक शरब यानी कि वाटर टैक्स भी फिरोज शाह तुगलक जी उन्होंने इंट्रोड्यूस कराया था। दो नए कॉइन्स आधा और भिख फिरोज शाह तुगलक ने इंट्रोड्यूस करवाए थे। दो न्यू टाउन्स फतेहाबाद और हिसार और जौनपुर मोहम्मद बिन तुगलक की याद में फिरोज शाह तुगलक ने बनाए थे। धन्यवाद। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।